Bihar के सियासत के गद्दी पर बैठने के लिए तमाम नेता तैयार रहते हैं, लेकिन जब कोई आपदा का अवसर आता है तो फिर सभी नेता गायब हो जाते हैं। निरीक्षण के नाम पर एक दिन जाते हैं, गरीबों के बीच में हवाई घूमकर और वहां से फिर चले आते हैं। लेकिन हम बात कर रहे हैं उत्तर bihar, जो कई जिला बाढ़ के पानी से डूब चुका है, लोगों को रहने तक का जगह नहीं है, खाने के लिए अनाज नहीं है, किस तरीके की हालात से जूझ रहे हैं उस पर किसी का ध्यान नहीं जाता है। लेकिन इसी बीच गरीबों के नेता कहे जाने वाले pappu yadav, देखिए सांसद तो सिर्फ पूर्णिया जिला के हैं, लेकिन पूर्णिया से बाहर भी जाकर लोगों की मदद कर रहे हैं। आपदा के अवसर पर pappu yadav रुपया तक बांट रहे हैं और तत्काल प्रत्येक परिवार को, चाहे सूखा राशन हो या फिर धन राशि, जिस तरीके से हो उस तरीके से pappu yadav थोड़ी बहुत ही लेकिन मदद तो जरूर कर रहे हैं। लेकिन बाकी नेता कहाँ हैं? देखिए इसी बीच सवाल खड़ा हुआ, pappu yadav ने भी कहा कि नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav जो हैं वह bihar के मुख्यमंत्री बनने की सोच रहे हैं, लेकिन bihar में आपदा का अवसर है, कई जिला बाढ़ से डूब चुका है और आरजेडी नेता नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav दुबई में है, यानी कि विदेश गए हुए हैं, घूम रहे हैं। इधर bihar के लोग bihar में, bihar के पानी में डूब रहे हैं। देखिए bihar की जो मौजूदा सरकार है, सवाल उस पर भी खड़ा होता है कि बाढ़ तो हर साल आता है, लेकिन केवल बाढ़ के समय ही उसका उपाय किया जाता है, क्यों न बाढ़ आने से पहले ही उस चीज को ठीक किया जाए। तो देखिए कहीं ना कहीं bihar में जो लगातार बाढ़ की जो समस्या है, तो कहा जाता है कि आपदा को अवसर बनाने की कोशिश की जाती है, लेकिन नाम pappu yadav का इसलिए सामने आता है कि आप याद कीजिए, चाहे पटना में बाढ़ आया हो, bihar में कहीं भी कोई घटना हो, कोरोना काल का समय याद कीजिए, एक नेता जो है हमेशा गरीबों के लिए खड़ा रहता है, उसका नाम है pappu yadav. देखिए राजेश रंजन उर्फ pappu yadav सांसद इस बार निर्दलीय पूर्णिया के बने हैं, लेकिन ना सिर्फ पूर्णिया में ध्यान देते हैं बल्कि कहीं भी bihar के कोई हिस्सा में कहीं भी कोई दिक्कत हो, कोई गरीब को किसी प्रकार की समस्या हो, pappu yadav वहां बिना जात धर्म देखे हुए वहां सबसे पहले पहुंचते हैं। आर्थिक मदद की जरूरत लगती है तो वह भी करते हैं। तो भाई चर्चा तो ऐसे नेता का होना चाहिए और होगा भी।
क्योंकि अगर देखा जाए वाकई में तो देखिए pappu yadav जिस तरीके से लोगों के बीच में जा रहे हैं, लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, तो चर्चा तो होगा ही। बहरहाल आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।